दोस्तो चीन ने बारत को पितालिस साल बाद फिर दोगा दिया है करीब कल की बात करूं तो लद्दाक में बात चीत करने की भारत की सेना पर चीन की सेना ने हमला कर दिया यह हमला पत्तरों लाठियों और धारदार चीजों से हमला पोला था इसमें बारत के कमांडर ऑफिसर स करीब 20 सेनिक शहीद हो गए हैं तीन गंटे चली यह जड़ब दुनिया की दो एटमी तागतों के बीच लद्दाक में 14,000 फिट उची गलवान वैली में होई थी उसी गलवान वैली में जहां 1962 की जंग में 33 भारतियों की जान गई थी भारत ने चीन की तरफ हुई बाची इं जारी कर दी हैं क्योंकि फ्रेंट इंजलों की सीमा चीन से लगती हैं बात करूं इस कवायत के मकसा स्थानी लोगों को खत्रे से बचाना है और खूफिया जनकरी जुटाना है पुलिस ने कहा है कि लोगों की इपाज़त के लिए तमाम जरूरी कदम उठाए जाएंगे तो चीन के कबजे में चीन रुक रुक कर भारती सेनकों के बेज रहा है कुछ सेनिक नदी में गिर गए ते जिनके शब मिल रहे हैं 24 गंटे होने को आये हैं लेकिन उनका कोई पता नहीं चला है लाइन ओफ एक्चुल कंट्रोल पर चीन के हलिकॉप्टर का मूवमेंट भी बढ़ गया है वहीं अपनी सेना के हता होतों को भी एयर लिफ्ट किया जा रहा है तो चीन की तरफ से आई एक ख़बर है जिसमें धंकाने वाले अंदाज में आ गया चीन का भारत एक तरबा चीन के सरकारी एकवार्दा ग्लोपल टाइम ने चीन के विदेश मंतरा लेके वाले से बताया कि बॉर्डर पर दोनों देशों के बीच रजावन्दी बनी ती लेकिन भारती जवानों ने से तोड़ दिया और बॉर्डर क्रोस करने की कोश्च की तो दोस्तों ये थी पूर स्कारी वीडियो